नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Nbsc news में। मैं मानसी माथुर। आइए नजर डालते हैं आज की ताजा खबरों पर। Rajasthan में पच्चीस नवंबर को होने वाले विधानसभा चुनावों में कांग्रेस और बीजेपी बिना गठबंधन के नाच रही है। दूसरी तरफ स्थानीय राजनीतिक दल बाहरी दलों के साथ गठबंधन में जुड़े हुए हैं। इसी कड़ी में अब राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के हनुमान बेनीवाल और आजाद समाज पार्टी के चंद्रशेखर रावण ने गठबंधन कर लिया है। विधानसभा चुनाव में ये दोनों दल मिलकर बीजेपी और कांग्रेस के प्रत्याशियों को टक्कर देंगे। jaipur में जालूपुरा स्थित राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के प्रदेश कार्यालय में गुरुवार रात हनुमान बेनीवाल और चंद्रशेखर रावण ने भारतीय लोकतांत्रिक पार्टी और आजाद समाज पार्टी के गठबंधन का ऐलान करते हुए मीडिया से रूबरू हुए। दोनों पार्टियों के प्रमुखों ने Rajasthan की सभी दो सौ विधानसभा सीटों पर प्रत्याशी उतारने का ऐलान किया है। वहीं रावण ने कहा कि Rajasthan में हमारे नेता हनुमान बेनीवाल हैं, हम उनके पीछे ताकत बनकर खड़े रहेंगे और यह चुनाव लड़ेंगे। साथ ही उन्होंने उनतीस अक्टूबर को jaipur में बड़ी रैली निकालने का ऐलान भी किया है। दूसरी तरफ हनुमान बोले, जल्द ही बारह से ज्यादा प्रत्याशियों का ऐलान किया जाएगा। हम जनहित के मुद्दों को लेकर Rajasthan की सभी सीटों पर मिलकर चुनाव लड़ेंगे और भाजपा और कांग्रेस को करारा जवाब देंगे। अधिक जानकारी व खबरों के लिए देखते रहिए Nbsc news. नमस्कार।